वेल्कम बैक गाईज आज हम लोग खेलने जा रहे हैं रोब लॉक्स तो काफी खास होने वाला है वीडियो क्यूंकि आज मुझे प्रिजन से स्केप करना होगा उपन करते हैं चलो गाईज उपन करा हम लोग यहां भी आ चुके हैं सेफली तरीके से इसे उपन करके हम लोग यहां भी आ चुके हैं और सही तरीके से मुझे आगे बरना होगा और मैं वही कर रहा हूँ आगे चल दे फड़ावर से गाईज चलो ठीक है उसके बाद हम लोग यहां भी आ चुके हैं आगे चल दे फड़ावर से ओल राइट यह रा बटन इस बटन को दबाते हैं चलो ठ पाइप करेंगे और जंप कि हम सब्सक्राइब कोने काफी अची तरीके से ऑकर आगे चलते फटाबर से यहाँ पर दिख सकते हूँ है तो हम लोग क्या करेंगे प्लैंक्स को जम्प करेंगे जम्प करा उसके बाद जाएंगे कहां सामने टेनल में तो चलते हैं न फड़ा बशे टेनल के अंदर तो गाईस हम लोग आ चुके हैं टेनल में भी उसके बाद यहां भी आ चुके हैं सेफली तरीके से ट्वालेट के अंदर चलते हैं ये रहा सावल और सावल की मदद से हम लोगों ने गढ़ा करना स्टार्ट कर दिया है हमें कुछ सकेंड वेट कर लेना है गाईस थोड़ा सा वेट करेंगे चलो ठीक है नीचे हम लोग आ चुके हैं जंब करके अच्छी तरीके से जाना होगा और मैं वही कर रहा हूँ चलो ठीक है इसके उपर चलते हैं और मुझे सही तरीके से पार करना पड़ेगा और मैं वही कर रहा हूँ कोडिनेशन मिलागे चेक करो किस तरीके से यहाँ पर एनिमेशन है और मुझे से आगे एक character निकल चुका है और मुझे इसे beat करना है मुझे इसे beat करना है चाहे जोबी हुजा रुःते हैं वो character नीचे गुरी है man, वो character नीचे गुरी है मैं यहाँ से आगे निकल जाओंगा आल्राइट गाइस हम लोगना अच्छी तरीके से पार करा आगे चलते हैं फड़ावर्ट से ओके यहाँ पर देख सकते हो क्या ए खतरनाकसा नीचे एसिड है खतरनाकसा नीचे एसिड है आगे चलते हैं यहाँ पर भी रुख चुके हैं और यह गोला जा चुका है अब आगे चलते हैं और यहां स्टेक हिया फिर से गोला आएगा फिर से गोला आएगा और यह गोला चला गया फिर सम लोग आगे जाते हैं और देखते हैं क्या सीन होता है मुझे ने पता क्या सीन है और यहां पर स्टेक हिया और यह गोला दुबारा से जा चुका है गाईस फिर से आगे चलते है अब जाना होगा मुझे इसके उपर तो चलो फड़ावर्स इसके उपर चलते है चलो ठीक है ओल्राइट ओल्राइट आगे चलना होगा हमें यह राव वील इसे घुमाते है चलो घुमा दिया लेकिन यह गार्ड मेरे पीछे पर चुका है ओके यहां जल्दी आगे जाना होगा गाईस यहां से जल्दी आगे जाना होगा और सही तरीके से जाएंगे चलो ठीक है यहां भी हम लोग सेफली तरीके सा चुके है और सही तरीके सा के बरते जाएंगे चलो ठीक है यहां भी हम लोग आचुके है अब आगे चलते हैं इसके उपर आना होगा तो हम लोग सेफली तरीके साथ चुके हैं समल के कोडिनेशन मिला के पूरा का पूरा कोडिनेशन मिला के चलो ठीक है हम लोग ब्रिज के उपर आ चुके हैं और अब देखते हैं कि हम लोग कहां जाने वाले हैं विल को मतलब लिवर को पूल डाउन कर दिया यह लिफ्ट मुझे उपर लेके जा रहा है तो हमें थोड़ा सा वेट तो करना ही पड़ेगा ओके थोड़ा सा रुख जाते हैं रुखने में क्या है चलो ठीक है आगे चलते ह और सामने देख सकते हो बटन है इसे दबाते हैं इसे दबा दिया चलो ठीक है अनरजी टिंक मैंने पी लिया है और सही तरीके सा आगे बढ़ेंगे और राइट हम लोग काफी अच्छी तरीके सा आगे बढ़ रहें बिना किसी दिक्कत के चलो ठीक है उसके बाद सामने दे पर सही तरीके सागे बढ़ते गाईस चलो ठीक है आगे चलते हैं इसके उपर जाना होगा और सही तरीके सागे चलते हैं अब इसके उपर चलते हैं आगे बढ़ते हैं इसके बाद चलेंगे इसके उपर अबे उपन हो जा ब्रो चलो ओपन हो गया और सही तरीके से उपर जा रहे हैं दिक्कत वाली कोई सीन नहीं है अल्राइट गाईस हम लोग नीचे भी आ चुके हैं समल के जाना होगा सामने का एर एर प्रेसर को ज्यादा ही तेज है और यहाँ दोनों तरफ काफी खतरनाक सा ट्रैप है चलो ठीक है इसके उपर जाना होगा ओके अल्राइट आगे बरते फटाबर से यहाँ भी आप लोग देख सकते हो पाइप है हमें पाइप पर जंब करते हुए जाना पड़ेगा मिस्टेक नहीं होना चाहिए गाइस मिस्टेक बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए चलो ठीक है और राइट यहाँ आ चुके हैं आगे बरते हैं फटाबर से आगे बरते हैं यहाँ भी सिफली तरीके से पहुँच चुके हैं और अच्छी तरीके सा आगे बरना होगा और राइट गाईस हम लोग यहां भी आ चुके हैं देख सकते हो यहां तीन पाइप में से एर निकल रहा है हम लोग नीचे भी आ चुके हैं आगे बढ़ना पड़ेगा हम लोगों को जंप करा यह रहा वील इसे घुमा दिया पहला वील बंद हो चुका है पहला पाइप अब चलते हैं सेकेंड पाइप की तरफ फटाबर चलते हैं सेकेंड पाइप का वील मुझे बंद करना होगा और देख सकते हो ठीक मेरे सामने इसे भी मैंने पूरी तरीके से क्लोज कर दिया अब आचा है सबसे लास्ट का पाइप जो कि हमारा होने वाला थर्ड पाइप तो मैं उसे भी बंद कर दूँगा ओके ओल राइट देख सकते हो यह पाइप खुला हुआ है और मुझे इसे क्लोज करना पड़ेगा ओके इसके उपर जाना होगा अगर हम लोग यहाँ पर सारे पाइप का एर बंद नहीं करते तो हम लोग आगे जाही नहीं पाते क्योंके हम लोग किल हो जाते ना यह जो प्रेसर था पाइप का को ज्यादा ही तेज था चलो ठीक है सेफली तरीके सा आचुके हैं ओके अब देखते हैं कि मुझे क्या करना होगा इसके अंदर जलते हैं टudes में तो गाईस हम लोग आत कुक है ट духов में सेफली तरीके से और आगे बढ़ते जाएंगे और चेक करेंगे कि आख हम लोग कहा जाएंगे ओकि मैं समझ गया यह अब चेक करो कितना ज्यादा यहाँ पर है कुछ ज्यादा ही है तो समल के जाना होगा अच्छी तरीके जाना होगा ठीक है और राइट गाईज हम लोग काफी सही तरीके से जा रहे हैं ओके बहुत सही है मैं उसके बाद हम लोग यहाँ भी आ चुके हैं ओके फड़ाबर चलते इसके उपर और राइट है मुझे सीधा जंप करना होगा और चंप करके सीधा जाएंगे टनल के अंदर और टेनल के अंदर भी हम लोग आ चुके हैं और यहां हम लोग नीचे भी आ चुके हैं आगे चलते फड़ावट से और यहां जैसे हम लोग आते हैं तो Old Harry का Harry एक सेफ नाम का एक सेफ है और यह काफी डेंजरस है और मुझे इसे, मतलब मुझे खुद को इससे बचाना है तो काफ़ जदा complicated scene होगा तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ चलो weapon मिल गया इस weapon की मदद से हमें save का सामना कर सकते हैं बिना किसी दिकत के चलो ठीक है damage देना तो star मैंने कवका कर दिया है और धीरे धीरे करके इसका पूरा health HP खतम हो जाएगा ठीक है देख सकते हो कितना जदा मैंने कम कर दिया है और मुझे इसे पूरी तरीके से खतम करना पड़ेगा और राइट गाईस यह हो चुका है पूरी तरीके से destroy अब आगे चलते हैं फड़ा बर्स है फड़ा बर्स हम लोग आगे चलते हैं और देखते हैं क्या scene होगा ओके आगे जाना होगा यहाँ पर नीचे देख सकते हो काफी खतरनाक सा arrow है और सही तरीके से आगे बढ़ेंगे और यहाँ पराने एक बाद एक highly jump करा और नीचे land कर चुके हैं चलो ठीक हम लोग लोग नीचे land भी कर चुके आगे चलते हैं फड़ा बर्स आगे चलते हैं इसके बाद इसके उपर चलेंगे और सही तरीके इसके उपर जना होगा हमें चलो ठीक है एक जड़ उपन करके आगे जाएंगे और यह थोड़ा सा challenging है इसी लिए समल के जाना होगा इस उपर लेजर है अगर लेजर मुझे में touch हो गया तो मैं एक ही जटके में kill हो जाओंगा ओके चलो ठीक है ओल राइट उसके बाद क्या वे नहीं अरे नहीं यारे मुझे लगा ही था लेजर थोड़ा सा सटेगा मैं kill हो जाओंगा यह हमारा second chance है और second chance में हमें कोई भी गलती नहीं करना है चलो ठीक है एक एक करके सारे लेजर को बीट करेंगे चलो ठीक है guys ओके इसे भी बच गे हम लोग आगे चलते हैं ना फटाबर्स से और रवाटी से भी बच गे हम लोग नीचे लैंड करते हैं ना फटाबर्स से यहां हम लोग लैंड भी कर चुके हैं अब फटाबर्स आगे चलते हैं फटा फट से आगे चलते हैं समल के जाना होगा देख सकते हो चलो कोई ना फिर से एक बार जंप करेंगे जंप करा ओके सामने देख सेकते हुए, मेरे सामने हेरी रोबोट है और मुझे इस हेरी रोबोट से fight करके इसे पूरी तरीके से हराना पड़ेगा और मैंने इसे damage दाना start कर दिया है और धीरे धीरे करके इसका health come होता जाएगा और last में ये पूरी तरीके से kill हो जाएगा चलो ठीक है अल्राइट डैमेज दिया फिर से इसे भी डैमेज दिया फिर से डैमेज दिया काफी अच्छा कासा डैमेज हम लोग दे रहे हैं चलो ठीक है फिर से डैमेज दे रहे हैं फिर से डैमेज दे रहे हैं चलो ठीक है अभे डिस्टोय हो जा चलो गाइस डिस्टोय कर दिया अब आगे चल दे फड़ा वट से सामने देख सकते हो यहां पर एक वहिकल है इस वहिकल के मदद से यहां से निकल जाएंगे वीडियो कैसा लगा कमेंट करिए वीडियो को लाइक करिए चैनल को भी सबस्क्राइब कर लें